Hello friends, welcome to my YouTube channel Devender Math Classes. Students, आज हम बेसिक introduction करेंगे chapter9 का। देखिए, ये करने के बाद में हमें इस चैप्टर में कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखो क्या दिया हमें, अगर टू लाइंस पैरेलल दी हुई हो, मान लिया एक एल लाइन है एक एम लाइन है, ये दोनों क्या हैं, पैरेलल है। एल लाइन पैरेलल है किसके, एम लाइन के, और इसके अंदर triangles बन रही हैं। मान लो एक ट्रायंगल ये बना दूं और एक ट्रायंगल ये बना देता हूं, लेकिन इसी बेस यही यूज कर रहा हूं, बेस यही यूज कर रहा हूं इसका। एक ट्रायंगल इसको नाम ले लेता हूं ए बी, ये सी और ये डी। ये तो सेम बेस हो, अगर दो triangles का सेम बेस हो और बिटवीन पैरेलल लाइंस हो, बिटवीन पैरेलल लाइंस हो, तो उनका एरिया क्या रहता है, इक्वल रहता है। देखो क्या रहेगा एरिया, यहां बोल सकते हैं हम एरिया ऑफ ट्रायंगल, किस ट्रायंगल का, ट्रायंगल ए बी सी का एरिया इक्वल होगा एरिया ऑफ किसका, A D B, A D B triangle के। <clears throat> देखो ये क्या रहेगा, इक्वल। अगर हम बात करें कि क्यों इक्वल रहेगा, थोड़ा सा कॉमन सेंस की देखें हम बात, तो आपने सीखा है कि यहाँ जैसे मान लो कोई ट्रायंगल है अपने पास, इसका एरिया फाइंड आउट करना है। मान लो मैंने परपेंडिकुलर डाल लिया ये एच, ये इसके लिए बेस का काम कर रहा है बी, ठीक है। तो एरिया हम कैसे निकालते हैं कि ट्रायंगल का, एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या क्या होता है, one by two base into height, B into H. B से मतलब है बेस और एच मतलब हाइट होता है। सिमिलर यहां पे बात करेंगे तो देखो बेस तो दोनों का क्या है, सेम है, बी है। अगर आप बी मानते हैं तो बी मान लेंगे, ए बी रखते हैं तो ए बी, बेस क्या है दोनों का, ए बी है। और हाइट की बात करें तो जो हाइट है वो क्या रहेगी, पैरेलल लाइंस की सेम ही रहेगी ना। इस ट्रायंगल के लिए भी यही हाइट रहनी है और इस ट्रायंगल के लिए भी यही हाइट रहनी है एच। तो ट्रायंगल का एरिया क्या रहता है, one by two base into height, तो वही इसका आएगा ट्रायंगल ए बी सी का और वही ए डी बी का आएगा। ओके स्टूडेंट्स, देखिए और दूसरी बात अगर हम देखें तो देखो अगर अपने पास इन दोनों के पैरेलल लाइंस के अंदर, दोनों पैरेलल लाइंस के अंदर parallelograms है, क्या है, parallelograms है। मान लिया ये parallelograms है A B C D, sorry A B C यहां पे लिखेंगे डी, एक ही ऑर्डर में आपको लेके चलना है इसको parallelograms को जब हम लिखते हैं जब। और एक दूसरा है ये है, मान लिया मैंने एक ये है, और इसको नाम ले लेता हूं सी डी ई एफ। तो एक ये पैरेललोग्राम मैं डबल लाइन से शो कर देता हूं। ये वाला जो पैरेललोग्राम है, ये वाला, इस पैरेललोग्राम का जो मैंने डबल से दिखाया है, इसका एरिया इक्वल रहेगा इस वाले के, किसके, A B C D parallelogram के इक्वल होगा। देखो कब होता है ये, जब ये टू लाइंस पैरेलल हों और ये क्या हो, सेम बेस पे हो, सेम बेस पे हो। आप लिखेंगे अगर लिखना चाहते हैं तो ये जो है एरिया जो है क्या होगा, ए बी सी डी का एरिया इक्वल होगा एरिया ऑफ किसके, ए बी एफ ई के, ए बी एफ ई के इक्वल होगा। अब यहां भी लॉजिक अगर देखें तो देखो एरिया पैरेललोग्राम का होता क्या है, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम होता क्या है, बेस इनटू हाइट। क्या होता है, base into height, base into height होता है। अब यहां पे बात करें तो देखो बेस क्या है दोनों का, कॉमन है, बी अगर बी माने तो बी है, और हाइट जो है, हाइट वही ट्रायंगल वाली ही बात है, हाइट क्या रहेगी, सेम ही रहेगी। इस पैरेललोग्राम के लिए भी हाइट यही रहेगी और इसके लिए भी यही रहेगी, तो दोनों का एरिया क्या रहेगा, इक्वल ही रहेगा। तो ऐसा कब होता है, जब वो सेम बेस पे बनेंगे और इन बिटवीन पैरेलल लाइंस पर बनेंगे, तो क्या बोलेंगे, इनका एरिया क्या रहेगा, सेम रहेगा। ओके स्टूडेंट्स, अगर इनका एरिया सेम है तो आप वापस ये भी बोल सकते हैं यहां से, अगर इनका एरिया सेम है तो आप ये भी बोल सकते हैं कि एल पैरेलल है एम के, एल पैरेलल है एम के। अब एक और रिजल्ट देखेंगे इंपॉर्टेंट, देखें अगर अपने पास दो लाइनें हैं, काफी बार यूज में आएगा, और दोनों लाइनें पैरेलल हैं और एक पैरेललोग्राम बन रहा है अपना, एक क्या बन रहा है पैरेललोग्राम, और एक क्या बन रही है ट्रायंगल बना दे, कहीं इसी बेस पे बना देते हैं ये ट्रायंगल हम, चाहे आप इधर बना दो इस ट्रायंगल को, ऐसे यहां बना दो, चाहे कहीं भी बना दो इस ट्रायंगल को, चाहे इधर बना दो, लेकिन जानी चाहिए यहां इस हाइट तक ही, इस बात का ध्यान दें, इस हाइट तक जानी चाहिए। और सिमिलर जो मैंने दोनों ट्रायंगल बताई हैं वो भी इन्हीं हाइट तक, दोनों पैरेललोग्राम बताए हैं वो भी इसी हाइट तक जाने चाहिए, तभी होता है ये एरिया इक्वल। अब यहाँ पे बात करें तो देखो मान लिया ये ट्रायंगल ए बी सी डी क्या है पैरेललोग्राम, और ये ई नाम ले लेता हूं, तो यहाँ पे बोलूंगा एरिया किस ट्रायंगल का, ए।
बी ई ट्रायंगल का इक्वल होगा half of area of parallelogram के। पैरेललोग्राम क्या है इधर? ए बी सी डी के इक्वल होगा। इस रिजल्ट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, बहुत बार यूज में आएगा एक्सरसाइज में, इसको ध्यान में रखना है। ओके स्टूडेंट्स, ये था आपका बेसिक introduction. अब इसमें भी अगर आप देखें तो आप समझ सकते हैं कि ये इसका आधा क्यों होगा। देखो जब पैरेललोग्राम होता है, जो पैरेललोग्राम होता है उसमें क्या होता है, पैरेललोग्राम में मान लिया मैंने कोई डायगोनल बना दिया यहाँ पे, कोई भी आप डायगोनल बना दो, चाहिए ले लें, चाहिए डायगोनल ले लें, तो <clears throat> parallelogram में ये जो दो, दोनों triangles हैं उनका एरिया क्या रहेगा, इक्वल रहेगा। देखो ये दोनों triangles क्या हैं, कॉन्ग्रेंट हैं कि नहीं, ये दोनों triangles क्या हैं आपस में, कॉन्ग्रेंट। कैसे हैं कॉन्ग्रेंट भाई, ये साइड इसके इक्वल, ये साइड इसके इक्वल होती है ना, अपोजिट साइड्स इक्वल, और ये साइड क्या है दोनों की कॉमन साइड है, ये तो ये दोनों की क्या है कॉमन साइड, तो दोनों triangles क्या हैं कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल, और कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल है इस, इन दोनों का एरिया भी क्या होगा, इक्वल होगा, तो एरिया इक्वल होगा। अब बात देखें इसकी, अगर बात करें कि ये रिजल्ट की, तो देखो एक बात देखो, अगर मैं इसको ए बी सी डी नाम रख दूं और मैं ये कहूं कि देखो ये जो, ये जो ट्रायंगल है, मान लो मैं एक ट्रायंगल ले लूं इसमें और मैं ये बोलूं twice of area of triangle, कौन सी ट्रायंगल ए बी डी जो है वो इक्वल होगा, देखो इस ट्रायंगल का दुगना कर दूं, इस ट्रायंगल के एरिया का दुगना कर दूं तो किसके इक्वल आएगा, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम के इक्वल आएगा ना, area of parallelogram A B C D आएगा। अब ये टू इधर क्या है मल्टीप्लाई में, इधर आके किस में आ जाएगा डिवाइड में, तो आप लिख सकते हैं area of A B D equal आ गया one by two of area of A B C D. देखो ये यही तो है अपना, हमने ये यही ऐसा ही तो यहाँ पे रिजल्ट यूज किया है। तो ये ट्रायंगल का एरिया इक्वल होता है half of area of parallelogram के। अब उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं अगर, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें।